हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज हम सीखेंगे और एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is prospectus. चलिए देखते हैं prospectus में क्या क्या होगा। हम मीनिंग सीख लेंगे prospectus का, type of prospectus, misleading in prospectus, book building. इन चार पांच चीजों पर चर्चा करने के बाद ये चैप्टर हमारा फिनिश हो जाता है। सबसे पहले prospectus समझिएगा। मैं सोच रहा हूं कि मैं अपना एस के डी लिमिटेड के नाम से एक अपनी कंपनी बना लूं, शिक्षा धाम लिमिटेड के नाम से, और मैं थोड़े से पब्लिक से पैसे ले लूं, अपने शेयर्स को इशू कर दूं। मैं क्या सोच रहा हूं कि मैं अपने शेयर इशू कर दूं। तो फर्स्ट क्वेश्चन रेज होगा, सर कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करो और कर सकते हो। लेकिन जब मैं शेयर्स को इशू करूंगा तो पब्लिक मेरे शेयर्स को मेरे कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट किसे करना होगा? जाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट पब्लिक को ही करना है। और पब्लिक जब इन्वेस्टमेंट, आप अपना पैसा कहीं पे भी लगाओगे तो आप उस कंपनी के बारे में जानोगे। आप एफ डी भी करते हो तो बैंक वालों से दस सवाल पूछते हो, सर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, ये क्या होगा, कब मिलेंगे पैसे, बीच में निकाल लिए तो क्या होगा। आप इंश्योरेंस करते हो तो सौ सवाल पूछते हो। यानी जो हमारा पैसा होता है ना, उस पैसे को हम कहीं भी देने के लिए, देने से पहले हमें पता है कि यहाँ बेनिफिट मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता, फिर भी देने से पहले हम सौ बार सोचते हैं। तो अगर मान लो आपको मैं बोलूं, मान लो आप ये हो, ये आप हो, नाउ आप इंटरेस्टेड हो जाते हो, आप मेरी कंपनी में पैसा लगाने के लिए चाहते हो, लेकिन कुछ आपके दिमाग में क्वेश्चन मार्क होंगे, कुछ क्वेश्चन मार्क होंगे दिमाग में। सर क्या क्वेश्चन मार्क होंगे दिमाग में कि सर कंपनी का जो पैसे हम देंगे, हम तो इन्वेस्टर हैं, जो कंपनी को पैसे मिलेगा, कंपनी सबसे पहला उस पैसे का what to do, उस पैसे का क्या करने वाला है। दूसरा, कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस, या फिर कह लो कंपनी का बैलेंस शीट वगैरह आप जानना चाहोगे। अगर आप एजुकेटेड इन्वेस्टर हो और आप कॉमर्स के हो तो मैं मानता हूं हर एक कॉमर्स का बच्चा एक एजुकेटेड इन्वेस्टर होता है। एजुकेटेड का मतलब अलग है, एजुकेटेड इन्वेस्टर अलग है, ठीक है ना। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन, कंपनी के कि प्लान क्या है फ्यूचर। चौथा क्वेश्चन, प्रेजेंट में कंपनी क्या कर रही है। मैं एक बड़ी सीधी सी बात बोलूँ ना, इन पूरे बात को एक शब्द में मुझे बोला जाए कंक्लूड करना, तो आपके माइंड में क्वेश्चन चल रहा है कि आप जानना चाहते हो, आप जानना चाहते हो, जानना, क्या जानना चाहते हो आप कि भाई कंपनी के बारे में। चलो आप अकेले हो, मैं तो आपको बोल दूंगा भाई देख मेरा ना इस पैसे का मैं ना नई नई ब्रांचें खोलूंगा, प्रॉफिट था पिछली बार का, कंपनी का प्लान है कि बहुत सारी ब्रांचेस खोलें और प्रेजेंट में कंपनी बहुत अच्छा काम कर रही है और हम किसी और वर्क में भी जाएंगे, एक व्यक्ति। लेकिन अगर मैंने एक लाख अगर मैंने एक लाख शेयर इशू करने हो तो मुझे क्या, अगर सपोज कि दस हजार पर्सन ने मिलके एक लाख शेयर खरीदे तो मैं दस हजार को यही बातें बताऊंगा तो बड़ी मुश्किल है। ये बताने में दस हजार लोगों को तो सालों बीत जाएंगे। जैसे कि अगर du दिल्ली यूनिवर्सिटी में या किसी भी यूनिवर्सिटी की बात करें, उस कंपनी का जानना चाहते हो क्या सब्जेक्ट है नहीं है, प्रोफेसर हर बच्चे को बताना लगने लग जाए तो पता चला कि कई साल लगे बताने में। तो ये क्या करते हैं, एक एक बुकलेट टाइप का मान लेते हैं, बहुत बड़ा होता है ये बुकलेट टाइप का, बहुत बड़ा, करीब मान लो डेढ़ सौ से दो सौ पेजेस मान लेते हैं मिनिमम, एक बुकलेट टाइप का। एक ये क्या करती है, बुकलेट टाइप का पूरा बुक बना लेती है और बुक बना के इसके अंदर सारी चीजें लिखी होगी। यानी इसके अंदर कंपनी के कंपनी के बारे में ईच एंड एवरीथिंग, कंपनी के स्टार्टिंग से लेके अभी तक का सारा ब्यौरा होगा। और जो कंपनी इसके अंदर लिखेगी ना सारी बातें, वो सारी बातें एकदम सच लिखना होगा, एकदम सच। और साथ के साथ इसके ऊपर सिग्नेचर हर एक पेज पे या फिर इसके ऊपर सिग्नेचर होंगे किसके, कंपनी के डायरेक्टर के, कंपनी के सी ई ओ को, और भी बहुत सारे पर्सन कंपनी के, कंपनी सेक्रेटरी और जो भी इस prospectus के लिए एडवाइजरी कर रहा है उसके लिए, सभी के सिग्नेचर होंगे।
मतलब इस बुक के ऊपर, बुकलेट के ऊपर। अब कोई व्यक्ति आपके पास आता है कि सर शिक्षा धाम लिमिटेड, मैं आपकी कंपनी में शेयर्स खरीदना चाहता हूँ, इंटरेस्टेड हूँ, बताइए अपनी कंपनी के बारे में। मैं एक बुकलेट उठा के दे दूंगा, पढ़ लीजिए, इसमें सारी जानकारी है। अब ये आपकी जान पढ़ना पूरा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मोटी मोटी बातें मैं बता सकता हूँ, लेकिन मैं कर दूंगा। अब डिजिटल के टाइम पे तो सभी को पी डी एफ भेज दिया जाता है। सेम एक तरीके से मैं बोलूँ तो ये शादी का कार्ड है। शादी के कार्ड में होता क्या है, कब शादी है, कब क्या रस्म है, वेन्यू क्या है, कब क्या होगा नहीं होगा। ऑल्दो अगर जिसकी शादी है वो हर एक रिश्तेदार को बरवली बताने लग जाए कि भाई देख इस दिन ये होगा, इस दिन ये होगा, इस दिन ये होगा, इतने बजे ये हो, ये रास्ता ऐसे ऐसे, वो पागल हो जाएगा, शादी तो करेगा ही नहीं वो। तो वो आज के टाइम पे देखते हो कि पी डी एफ व्हाट्सएप पे भेज देता है, ले भाई आना जरूर है, बस इतना बोलते हैं, आना जरूर है। ऐसे ही आप पी डी एफ भी बन चुका है, कंपनी अपने वेबसाइट पे अपलोड कर देती है और लोग जो मांगते हैं वो वहां से डाउनलोड कर देते हैं, और बस खरीदना जरूर है आपको, खरीदिए। कंपनी एक तरीके से आपको ऑफर कर रहा है कि भैया मेरी कंपनी के आप क्या करिए, मतलब कि सॉरी कंपनी कहता है कि मेरी का ऑफर, मैंने गलत शब्द यूज कर लिया, कि मेरी कंपनी के आप शेयर्स खरीदना चाहते हैं, उसके बारे में सारी डिटेल जानकारी इसमें। जो ये जानकारी डिटेल है ना, इसी को एक जो बुकलेट टाइप का है, इसी को ही prospectus बोलेंगे। आप सभी ने लाइफ में कभी ना कभी prospectus देखा है। हाँ, शेयर्स वाला prospectus नहीं, बाकी किसी यूनिवर्सिटी में गए हो उसका ब्रोशर। prospectus होता क्या है, अगर मैं आपको पैम्पलेट्स भी दे रहा हूं, उसमें कंपनी के बारे में जानकारी गिवन है, that is also prospectus. अगर मैंने किसी भी वीडियो के माध्यम से यूट्यूब पे ऐड कर दिया, that is prospectus. यानी prospectus का मतलब सिर्फ बुकलेट से नहीं रह गया अब, एनी काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट जो मैं आपको दे दूं, that is prospectus. लेकिन अब इसके अंदर ये बड़े टाइप के होते हैं। अब दो सौ पेजेस का हर किसी को नहीं दिया जा सकता, हर किसी को नहीं दिया जा सकता। तो हम दो चीजें बनाते हैं, एक तो prospectus मोटे पन्ने वाली होती है और एक थोड़ा सा हम पतले पन्ने वाले भी prospectus को बना देते हैं, जिसके अंदर मतलब बीस तीस पेज का मान लेते हैं, थर्टी पेजेस का, और that is summary. पूरे बड़े prospectus का एक समरी होता है, जैसे हर चैप्टर के खत्म होने के बाद एक समरी हो जाता है ना बुक में। समरी में क्या होता है, पूरा डिटेल तो नहीं होता लेकिन पूरे बुक के बारे में। तो एक तो ये बड़े वाला prospectus है और इसी तरीके से क्या होता है ये समरी।
तो prospectus के टाइप होते हैं, जो ये समरी दिया जाता है ना उसको, इसको बोला जाता है एवरेज prospectus, एवरेज prospectus. और ये हमारा नॉर्मल prospectus है। कई बार मैंने पैम्पलेट्स बांटा और उस पैम्पलेट्स में सारी जानकारी थी लगभग कंपनी के बारे में, और आपने उसको उसी इंफॉर्मेशन को देख के, पैम्पलेट्स को देख के, पेज को देख के एक कंपनी के शेयर में इन्वेस्ट कर दिया, तो वो भी that is a prospectus, वो डीम्ड prospectus होगा। सर एवरेज prospectus क्या है? इसकी एक समरी। डीम्ड prospectus क्या है? कोई भी एक मिल जाए आपको कहीं से भी information, that is called prospectus, जो कंपनी के द्वारा इशू किया गया हो या कंपनी के किसी अथॉरिटी पर्सन से। इस prospectus में सबसे मेन चीज आप क्या देखते हो कि भाई कंपनी के सारी चीजें तो देखते हो, कंपनी का शेयर का प्राइस क्या होगा, शेयर का प्राइस कितना है, एक शेयर मुझे मिलेगा कितने में। तो कई बार कंपनी ना इसके अंदर शेयर्स के प्राइस क्लियर नहीं बताती, बोलती है कि भैया सौ से लेके एक सौ बीस के बीच का होगा, आपको कितने शेयर मिलेगा ये भी नहीं बताएगी, बोलेगा डिपेंड करेगा डिमांड और सप्लाई पे। तो अगर ऐसे किसी prospectus में इस तरीके की कोई बातें हैं तो उस prospectus को हम कहते हैं रेड हेरिंग prospectus. अभी हम डिटेल में भी देखेंगे। सर अगर इसके अंदर आपने कोई फेक इंफॉर्मेशन दे दिया, किसके अंदर? prospectus के अंदर अगर कोई भी फेक इंफॉर्मेशन दे दिया तो ऐसे सिचुएशन में जो जो इन्वॉल्व है उनके ऊपर फाइन लगाया जाएगा। कितना? जितना फेक इंफॉर्मेशन की वजह से आपका नुकसान हुआ है वो अमाउंट या उसका थ्री टाइम, और फिर आपका दस साल तक की जेल के सजा का भी प्रावधान है, और दोनों है प्रावधान। तो बड़ी सिंपल में समझें तो prospectus कंपनी स्टार्टिंग में, और ये सिर्फ पब्लिक कंपनी कर सकती है मेनली, स्टार्टिंग में कंपनी अपने शेयर्स बेचना चाहती है तो लोगों को थोड़ा सा बताएं, न्यूज़पेपर में इश्तेहार दें, टीवी में एड्स दें, या फिर आपका फॉर एग्जांपल पैम्पलेट्स बंटवा दें, बैंक के अंदर बैनर लगवा दें, ब्रोशर रखवा दें, बुकलेट रखवा दें, any kind of these are prospectus. ये क्या है हमारा prospectus. तो prospectus बेसिकली चार टाइप के हैं हमारे, एक डीम्ड prospectus, एक सेल्फ prospectus भी है जो बैंकिंग कंपनी अभी आगे देखेंगे, रेड हेरिंग prospectus और एक एवरेज prospectus. तो हमें पढ़ना क्या है सर इस चैप्टर में? prospectus क्या होता है, prospectus के टाइप क्या है, और prospectus के अंदर मिसलीडिंग है तो उसको किस तरीके से प्रोविजन क्या है दोनों पार्टी के लिए, कंपनी के लिए क्या बेनिफिट मतलब के प्रोविजंस है, और जो पर्सन खरीद रहा है उसके लिए कब तक उसके पास रेमेडीज अवेलेबल है। रेमेडीज मतलब कि वो अपने नुकसान की भरपाई करवा ले।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। होपफुली थोड़ा बहुत आपको टेंटेटिव आइडिया लग गया होगा, दिमाग में एक आ जाता है prospectus क्या होता है। तो मैंने सिंपल सा लिखा है कि prospectus के टाइप, और आप क्लियरली देखेंगे एक है हमारा मीनिंग, टाइप और ये सारी चीजें बातें करी। सबसे पहले आइए मीनिंग देखते हैं। सर मीनिंग में क्या कहता है कि according to the section two seventy, सभी के डेफिनेशन यही की बने हैं, कहता है prospectus मीन, prospectus का मतलब एनी डॉक्यूमेंट, इस बात का ध्यान रखिएगा, गौर करिएगा इस बात पे, किसी भी प्रकार का document describe issue as prospectus include, किसी भी प्रकार का जो कि डिस्क्राइब कर रहा है, इशूड किया जा रहा है prospectus, किसी भी प्रकार का, जैसे रेड हेरिंग prospectus हो सकता है सेक्शन थर्टी टू के अकॉर्डिंग, सेल्फ prospectus हो सकता है सेक्शन थर्टी वन के according, any notice, circular, advertisement. देखिए <clears throat> क्या बोल रहा है, कोई भी नोटिस, कोई भी एडवर्टीजमेंट वो ऑल्सो prospectus है, और अदर डॉक्यूमेंट इनवाइट ऑफर, और ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट लिखित दे जिसमें लगे कि मैं आपको बोल रहा हूं मेरी कंपनी के शेयर खरीद लो, तो वो भी prospectus है। फ्रॉम the public, किस लिए, सब्सक्रिप्शन और परचेज ऑफ एनी सिक्योरिटी। ये सिर्फ शेयर्स के लिए नहीं होता, ये डिबेंचर के लिए भी हो सकता है, प्रेफरेंस शेयर के लिए भी हो सकता है, एनी सिक्योरिटी के लिए जिसके लिए, तो उसे prospectus बोला जाएगा। To subscribe share capital public company, और यहां ध्यान रखिएगा क्या लिखा है मैंने, पब्लिक कंपनी, मतलब प्राइवेट कंपनी prospectus इशू नहीं करती, क्योंकि उसका पहला डिसएडवांटेज ही है, लिमिटेशन है, रिस्ट्रिक्शन है कि भैया वो अपने शेयर किसी स्ट्रेंजर यानी बाहर वालों को नहीं दे सकता। Any document which has the object of securing required capital public deposit, और उस prospectus के अंदर सारी जानकारी होगी जिससे पब्लिक ने जो पैसे हमें जमा करे हैं या पैसे दिए हैं उसकी सिक्योरिटी बढ़ जाए, क्योंकि वो सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करेगा। For a company comes within the definition of prospectus, ऐसी चीज को prospectus कहेंगे। तो बड़ी सिंपल सी बात है, prospectus के कुछ नाम डाल दिया, red herring prospectus, self prospectus और एनी काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट, कोई भी डॉक्यूमेंट हो उसे prospectus की कैटेगरी में रखा गया है। सर यही मीनिंग था टू सेवेंटी में। अब सर prospectus के अंदर रिक्वायरमेंट क्या क्या चाहिए, prospectus में क्या क्या बातें लिखी होनी चाहिए ही चाहिए, कई बार पूछा जा सकता है। तो sir it must be dated, कहता है कि सबसे पहले रिक्वायरमेंट टू prospectus क्या क्या चाहिए। सबसे पहले सेबी की परमिशन लेनी है, रेगुलेशन दो हज़ार अठारह, issue capital disclosure requirement. Disclosure requirement का मतलब हम सेबी के पास जाएंगे, बोलेंगे सर हम अपना शेयर इशू कर रहे हैं, देख लीजिए हमारी कंपनी में। सेबी आके पहले चेक करेगी कि भाई जेन्युइन बात है नहीं है, फिर डिक्लेरेशन दे देगी।
कि ठीक है, या तो इशू कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। सहारा कंपनी आज तक अपना शेयर्स मार्केट में नहीं लेके आ पाई, बहुत बार ट्राई किया, सेबी ने नहीं आने दिया। जबकि आप सहारा कंपनी को जानते ही हो, बहुत सारे प्रोडक्ट लाइनअप में था सहारा, सहारा एयर था, सहारा आपके इतने सारे प्रोडक्ट थे, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन था, सहारा हाउसिंग था, बहुत सारी चीज़ों में। और आज भी सहारा का नाम है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। पहले दो तीन ही पूंजीपति अमीरों में अगर गिनती होती तो टाटा, सहारा, बिरला, इन लोगों के नाम गिने जाते थे। इसके अंदर डेटेड होनी चाहिए, क्योंकि भैया ये तो जरूरी है। ये रजिस्टर होना चाहिए, रजिस्टर्ड मतलब अप्रूवल लेना पड़ेगा, जैसे ही आपने अप्रूवल लिया रजिस्टर्ड हो गया। एक्सपर्ट, जो एक्सपर्ट है, जो एक्सपर्ट एक्सपर्ट मतलब जो prospectus डिजाइन कर रहा है, announced within a formation of management of the company, मतलब कब कंपनी का फॉर्मेशन हुआ, किस डिजाइन में prospectus होना चाहिए, वो एक्सपर्ट का कंसर्न भी इसके अंदर होना जरूरी है। Expert consent to be obtain, मतलब एक्सपर्ट का हमें कंसर्न लेना जरूरी है। पहला एक्सपर्ट टू बी अकाउंटेड, मतलब prospectus में अकाउंटेड का मतलब क्या है, अनअकाउंटेड, सॉरी मैंने अकाउंटेड बोल दिया, unaccount un sorry unconnected, expert to be unconnected with the formation of management of the company. जो एक्सपर्ट है अगर अनकनेक्टेड है तो विद the formation, formation मतलब कंपनी को बनाने में, तो उसका हमें हेल्प लेना पड़ेगा। एक्सपर्ट कंसल्ट की जरूरत है भैया। एवरी एप्लीकेशन आपका अकम्प्लीस, कोई भी एप्लीकेशन है वो बाइंड करे, मतलब सामने वाले व्यक्ति को लगे कि भाई हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। कॉपी ऑफ prospectus जो कि एब्रिज prospectus के नाम से जाना जाता है। डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट है कि भैया हमारी कंपनी में सब कुछ ठीक ठाक है, या चाहे खराब भी हो चाहे ठीक हो, दोनों प्रकार के आपको डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे, ठीक है।